Hey everyone, welcome back. तो मैंने आपको कहा था कि आपको इसको सेंटर में लाने की कोशिश करनी है। आई होप आपने ट्राई किया होगा, बट अगर आपसे नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, इस वीडियो में हम बात करेंगे। तो याद होगा आपको, हमने लास्ट चैप्टर में बात की थी पोजीशनिंग की, एब्सोल्यूट पोजीशन, रिलेटिव पोजीशन। तो हम उन्हीं पोजीशंस को यूज़ करेंगे और इसको सेंटर में करेंगे। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। तो सेंटर में करने से पहले सबसे पहले मैं एक काम करूँगा, ठीक है। यहाँ पे सबसे नीचे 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 यहाँ पे मैं यहाँ पे सबसे पहले, ताकि मुझे बाद में नेविगेशन करने में आसान हो, तो मैं यहाँ पे हेडर कंटेंट स्टाइलिंग, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, जो हेडर कंटेंट है मेरा, जो हेडर कंटेंट है मेरा, हेडर कंटेंट, इसको मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको मैं बॉर्डर दे देता हूँ यहाँ पे, border for example two pixel solid और white, sorry I don't even know spelling of white. Okay, तो हेडर कंटेंट है, ठीक है। अब मुझे करना क्या है यहाँ पे, मुझे इसको सेंटर में लाना है, ठीक है। इसको सेंटर में कैसे लाऊंगा मैं, देखिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, आपको याद होगा हमने पोजीशन पढ़ी थी, पोजीशन यूज़ करनी सीखी थी, एब्सोल्यूट पोजीशन, रिलेटिव पोजीशन। अब जो इसको, जिसको मैंने सेंटर में करना है, इसको पोजीशन दूंगा मैं एब्सोल्यूट, और जिसके रिस्पेक्ट में सेंटर में करना है, मुझे किस में, किसके रिस्पेक्ट में सेंटर में करना है, मतलब कि किसके सेंटर में करना है, मुझे इसको सेंटर में करना है इस पेरेंट के, इसका पेरेंट कौन है, हेडर, मुझे हेडर के सेंटर में करना है, तो मैं हेडर को दूंगा पोजीशन दूंगा रिलेटिव, और जिसको सेंटर में करना है उसको पोजीशन दूंगा एब्सोल्यूट। ओके, तो मैं क्या काम करूंगा, सबसे पहले हेडर कंटेंट है, इसको पोजीशन मैं क्या दे दूंगा, इसको पोजीशन दे दूंगा मैं एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट, और जो मेरा हेडर है, ये ऊपर हेडर है मेरा, इसको पोजीशन दे दूंगा मैं यहाँ पे रिलेटिव, ठीक है। समझ आया? अभी तक मैंने कुछ नहीं किया। यहाँ पे पोजीशन क्या दे दी, इसको एब्सोल्यूट दे दी, इस हेडर कंटेंट को, और हेडर को दे दी रिलेटिव, ठीक है। ऐसे करने से आप देख सकते हैं मेरा बॉक्स यहाँ पे ऐसे बन चुका है। ओके, अब मुझे इस बॉक्स को क्या करना है, सेंटर में करना है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, आपको पता है टॉप और left, top left bottom right, ये सब मैं पोजीशंस यूज़ कर सकता हूँ। तो इसको कैसे यूज़ करूँगा, देखिए जो मेरा हेडर कंटेंट है, ठीक है, तो मैं क्या करूँगा, इसको टॉप से नीचे उतार देता हूँ मैं फिफ्टी परसेंट, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, ये देखिए ये टॉप से नीचे उतर गया फिफ्टी परसेंट, ठीक है। ऐसे ही मैं इसको लेफ्ट से राइट की तरफ धकेल देता हूँ फिफ्टी परसेंट। ओके, तो ये ऐसे हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से सोचिए हो क्या रहा है यहाँ पे, ये सेंटर में तो हुआ नहीं, ऐसा क्यों हो रहा है? देखिए देखिए इसने टॉप से नीचे की तरफ किया, ये जो आपको दिख रहा है, जो जो मेरा माउस देखिए आप, ये सबसे ऊपर वाली लाइन दिख रही है आपको, इसने इसको समझ के इस लाइन से ऊपर तक ये फिफ्टी परसेंट है, ठीक है। यहाँ से जहाँ से लाइन स्टार्ट हो रही है और ऊपर तक ये है फिफ्टी परसेंट, ठीक है। और ये जो लाइन है, ये लाइन यहाँ से लेकर यहाँ पे देखेंगे, ये इस लाइन को आप पॉइंट लीजिए, ठीक है, ये बिल्कुल लेफ्ट से लेके इस लाइन तक ये फिफ्टी परसेंट है, ठीक है। तो हमें क्या करना था, अब हमें क्या करना है, इसको सेंटर में करने के लिए हम क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म करेंगे। ट्रांसफॉर्म क्या करेंगे हम, देखिए मेरा माउस देखिए यहाँ पे, जो बीच से हम उठाएंगे इसको और इसको थोड़ा ये जो सब बीच वाला पॉइंट है इसको हम इस पॉइंट पे रख देंगे, ठीक है, इस पॉइंट पे रख देंगे, ठीक है। ऐसे ही एक पॉइंट यहाँ पे बीच में होगा, ठीक है, उसको हम थोड़ा ऊपर कर देंगे। तो ट्रांसफॉर्म यूज़ करेंगे यहाँ पे हम, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रांसफॉर्म यूज़ करूँगा, ट्रांसफॉर्म, और यहाँ पे ट्रांसलेट, और यहाँ पे मैं माइनस फिफ्टी परसेंट और यहाँ पे कोमा एक्स एक्स एक्सिस में भी और वाई एक्सिस में भी minus fifty percent, minus fifty percent, ठीक है। सॉरी, ये मैंने फिफ्टी परसेंट कर दिया, कितना करना था, माइनस फिफ्टी परसेंट, ओके। तो ट्रांसफॉर्म भी हो गए, ओके। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा कि मैंने कैसे किया, ठीक है। ये क्या किया मैंने यहाँ पे, transform translate minus fifty percent X axis में भी और वाई एक्सिस में भी माइनस फिफ्टी परसेंट। ट्रांसफॉर्म ये जो बॉक्स बनाया है, ये ट्रांसफॉर्म इसी में लग रहा था, ठीक है, बट ये जो हमने सेंटर किया वो किसके रिस्पेक्ट में हो रहा था, उसके पेरेंट के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो आपको समझ आ गया होगा ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट कैसे काम किया। अब हम क्या करेंगे इसको, ये जो हेडर कंटेंट है इसको हम क्या करेंगे, टेक्स्ट अलाइन कर देंगे इसका सेंटर, सेंटर, ओके। तो टेक्स्ट अलाइन सेंटर करने के बाद अभी कुछ ऐसा दिख रहा है और काफ़ी अच्छा दिख रहा है, पर एक चीज़ और, आप ध्यान से देखना, आपको दिखेगा नहीं, अपने फ़ोन या लैपटॉप की ब्राइटनेस बढ़ा दो, पूरी कर दो। अब मैं बताता हूँ क्या क्या देखना है आपको। ये जो आप देखेंगे थोड़ा सा जो ये जो मेरा कंटेंट है, जो कंटेंट है इसका बैकग्राउंड एज़ कंपेयर टू थोड़ा डार्क है, एज़ कंपेयर टू पूरे हेडर के बैकग्राउंड में थोड़ा सा डार्क है, बिल्कुल थोड़ा सा आपको दिखेगा अगर आप ब्राइटनेस बढ़ा दोगे, ठीक है। ये मैंने क्यों किया, थोड़ी सी कॉन्ट्रास्ट बढ़ाने के लिए किया, ठीक है। तो ऐसे ही मैं इसका बैकग्राउंड थोड़ा सा डार्क कर दूंगा एज़ कंपेयर टू हेडर, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे, वही काम करूँगा मैं जो हमने किया था पहले भी। हम यहाँ पे सिंपल इसका बैकग्राउंड यूज़ करेंगे और यहाँ पे लीनियर ग्रेडियंट मैं यूज़ कर लूँगा, और यहाँ पे लीनियर ग्रेडियंट में सेम वही चीज़ यूज़ करूँगा मैं, आर जी बी ए, और दो R G B A value use करूँगा मैं, ओके।
यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ज़ीरो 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 और बिल्कुल थोड़ा सा मुझे डार्क करना है तो पॉइंट टू की ओपेसिटी, उसके बाद ज़ीरो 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 और point two. Okay, alpha channels opacity जो भी बोलिए, ठीक है। थोड़ा सा डार्क हो चुका है, आप देखिए थोड़ा सा डार्क हो चुका है। ओके, अब इस बॉर्डर का कोई काम नहीं, ये हमने समझने के लिए बनाया था। ओके, अभी देख सकते हैं आप बिल्कुल इस जैसा मेरा बन चुका है। Okay, thank you so much guys for watching this video.